मैं मुश्तांग के लिए पर्मिट बनाना था कहा अचा यहां इधर से अगर निगलना चाहते हो तो बहुत ही पतला गुफा है मैं इतना रिस्क ले रहा हूं अकेले जा रहा हूं जा पाऊंगा के नहीं वह भी कन्फर्म नहीं है सही में सही में कब देखे अच्छा यहां अच्छा यहां से इसका पेपर बनवाने मुस्तांग जाने के लिए तो ही हमारा होटल है सामने से बहुत बड़ा दिखता है पीछे से भी बड़ा ही है लेकिन पार्किंग छोटा सा है जहां से मैं भी गाड़े निकाला यह लोकल लोग थे कल से बात कर रहे हैं मेरे से दोनों यह परिवार मतलब और यहां से बस ट्रेंट के पास ही लिया हूं पहुत बस थोढली तरहली बस ट्रेंट पहुंच गया है कल बारिस हो रहा था तो मेरे को होटल मिल नहीं रहा है इदा पूरा को फूरा होटल ही होटल है यहां पर बिर रोड मेंrüंटत होटां में मैं में अम्तला में हाईवे … यहां से बस 200 मिटर अंदर था, ज्यादा अंदर नहीं था, अच्छी बात थी अंदर था कि अधम सांती से सोया हूँ, पूरा खूब नींद लेके, नहीं तो इधर रहता, तो अल्ला होते ही रहता, सो गुड़ मॉर्निंग, गुड़ मॉर्निंग फ्रॉम पोखरा, सामने में देख सकते हो पहाड है, अभी जो बात देखे हो सब होटल के पास की बाते थी, लोकल बाते हुई थोड़ा बहुत, और मैं रेडी हो गया हूँ, मस्त, जैकेट, जीन्स, फैन के, घूमने के लिए थोड़ा को थोड़ा आज एक्सप्लोर करेंगे, और इसका पेपर भी बनवाएंगे, मुस्तांग के लिए, मुस्तांग जाना है मुझे, और पहले कुछ खाया जाए, तो खाने के लिए एक रेस्टोरेंट देखते हैं, बसे कल मैं देखा था, वहाँ पे ठीक ठाक था, र और यह होटल से मेरे जर्ष्ट दो सो मिटर पे था, और हम लोग को भी जाना है, इमिग्रेशन ओफिस, तो डाल देता हूँ, इमिग्रेशन ओफिस, पोखरा सर्च करना, तुरिश्ट इमिग्रेशन ओफिस, मैं, मुस्तांग के लिए पर्मिट बनाना था, कहाँ, अचाया, ठीक, एटेंक, इमिग्रेशन का काम हो गया है तो यहाँ पर हुआ है नेपाल टूरिजम में और यहाँ सब अपनी बाइप को लेके चलते हैं और घूमते हैं थोड़ा बहुत पोखरा बात पता दो कितना पैसे लगे तो अपने वो टोटल लगा है बारा सो रुपए दो सो रुपए फोटो खिचाने का और एक हजार इमिग्रेशन का नेपाली का नेपाली बारा सो पतला इंडिया का वही आठ नौ सो रुपए क्या सपस सो इमिग्रेशन ऑफिस से अभी हम लोग जा रहे हैं सबसे पहला डेस्टिनेशन हमारा है की एक गुफा जा रहे हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ चमगादर दिखता है जा रहे हैं हम लोग बैटमेन से मिलने हैं यहां वे बहुत पुराने पुराने घर मैं देख रहे हूं तो सोचा आप लोग को भी दिखा दू पुराने यह सारे कि सब तो अभी के हैं लेकिन ओदेख बहुत पुराने घर है उप इस्ट्रेट करो इस्ट्रेट करो खीच रहा हो पीछे हैं जाओ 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 मेरोको अभी जल्दी निकलना है मेरे को दूसरे रास्ता लेना पड़ेगा पिछे से है जो रोड पूरा बंद है सो गुगल के भरो से चलने पर यही होता है वाव क्या विलेज है यार सब कुछ कितना अच्छा लग रहा है चमगादर को देखने के लिए इतना दूर आ गया मैं हुआ रीरल बै्ट के बैट केव किदर है यहां से ठीक ठीक था कि यू बैट के वेल्कम तो बैट के बचाई क्या बोले है हिंदी नेपाली ने आता है इनको हिंदी नहीं आता मुझे नेपाली नहीं आता चलो कोई नहीं लाइट लेके जा रहे चमगादर देखने अजीब अजीब से सौक है इंसानों के वाला एक्जिट एरिया है अभी एंट्री नहीं आसे एंट्री वाला एरिया में चलते हैं बिल्ड हो गया अचानक से सब पूरा का पूरा लोग आ अभी तक पूरा खाली था तो गुफा के अंदर आ गया है थोड़े उचे-उचे में थोड़े कम हाइट में हैं रास्ता तो सर टक राने का भी डर है सब चले गए अकेला मैं हूं और ऊपर से पानी भी गिर रहा है थोड़ा बहुत और इतने सारे चमगादर मैं पहली बार देखा जब चमगादर है तो उड़ क्यों निर म्यें सोच रहा हो करें सब बैठे क्यों है कि صोने बहुत डाउट होता है मेरे को चमगादर है यह यह कुछ बना दिया है एक आं पूरे तब तो पता चले मेरा जो सकता ना कि यह चमगादर नहीं है वो गलत था यह सारे चमगादर से अलार बैट्स कि अभी एक को मैं उड़ते देखा यह देखो यहां पर दिखा रहा थोड़ा बहुत कि अब के बाहर आ गया लेकिन यहां बारिस हो रहा है यह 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 वी टिकट को लगा था असी रुपय और यह दर बारी सो रहा है जस्त बैट के के सामने बाइक पार करके अच्छा फोन है ना वसी होलडर में छोड़ के चला गया था चालिस मिनट बाद आया वह असी लगा कोई ध्यान नहीं दिया या फिर यहां यह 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 लोग अच्छे है रहा हूं कि है और जा रहा हूं होटल के पस क्यूंकि बारिज बहुत तेज हुआ वा लगबहग ensure कोट ले लिया हूं तो तो एंको पहलं लिया हूं फिर भी लग रहा है भी जाओंगा इस यह बादा या जीब लोग possibly स्फिर करम से करके गलफ्स बना लिए हो ताकि ठंडी ना लगे क्योंकि टेंपरेचर बहुत ज्यादा है यहाथ में इदम काप रहा है तो सीधा होटल चलते हैं बहुत मज़ा आया लेकिन यहीं बारिस बस थोड़ा मज़ा कम कर देता है कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पर चलने में रोड में चलने में कहीं मज़ा रहा है ऐसी रोड में बाइक चलाने का सौक पूरा हो गया अर तीन सॉर रपया का रेंखो पड़ा में रोगो अंटी वहां की ती काफी हेल्फूल थी उनके दुकान में लगओ एक घंटे तक बैठे रहा क्योंकि एक गंटे तक मैं रुका हूँ वहाँ और एक गंटे तक मैं उनके दुकान में बैठे रहा हूँ वो मुझे आराम से अंदर बैठने दी बाइ बाय बाय गाई बाय मिलते एकले वीडियो में बाय यह मेरा रूम का खड़की है जिससे व्यू यह आता है लेकिन जो बाल करनी है यहां से व्यू ठीक है